आया है। अब इस मिक्सचर को डालने के बाद हमारा यह पौधा दो से तीन महीने में बहुत अच्छी ग्रोथ कर जाएगा। तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल gardening एंड ayurveda में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बता रहे हैं नर्सरी सीक्रेट के बारे में कि नर्सरी सीक्रेट क्या है, कि हमारे पौधे कैसे चलते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज की पूरी वीडियो इसी के ऊपर है। आप हमारे पीछे देख रहे हैं कुछ ऐसे प्लांट्स कि हम उनको किस स्पीड से ग्रो अप करते हैं और उनके अंदर हम क्या क्या मटेरियल यूज़ करते हैं और उनकी हम रिपोर्टिंग कैसे करते हैं। जो माल हमारे पास बाहर से आता है वो छोटा होता है और उसको हम रिपोर्टिंग करके अपने तरीके से बेचने लायक कैसे बनाते हैं। दोस्तों आज की वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल gardening एंड ayurveda को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और हमारी वीडियोज़ को लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आप किसी भी चीज़ की क्वेरी ले सकते हैं, बेझिझक आप कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो नींबू हैं हमारे पास, इस नींबू को अब हम रिपोर्टिंग कर रहे हैं। यानी जो ये नींबू है जितना भी, ये इस थैली के अंदर है और ये आप देखिए साइज इसका लगभग लगभग एक से डेढ़ बिलाद का है। और अब हम इस सारे के सारे नींबुओं को अब हम रिपोर्टिंग कर रहे हैं। अब रिपोर्टिंग करने के लिए हमने यहाँ पे ये अपना एक मिक्सचर बनाया हुआ है और इस मिक्सचर के बारे में मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे इस मिट्टी के अंदर यहाँ पे लगभग लगभग 12 से 15 तसले मिट्टी हमने डाली है और मिट्टी डालने के बाद हमने इसके अंदर दो तसले वर्मी कंपोस्ट मिलाया है और आधा तसला नीम खली। आप नीम खली को आप एक तसला भी ले सकते हैं, बट हमारी मिट्टी अच्छी क्वालिटी की है और यहाँ पे इन्फेक्शन भी नहीं है, तो हमने आधा तसला नीम खली लिया है। तो अब आप देखें कि अब हम इनको रिपोर्टिंग कैसे कर रहे हैं। ये हमारे पास जो मिट्टी का गमला अवेलेबल था, हमने वो मिट्टी का गमला लिया है और उसके अंदर हमने इस पौधे को प्लांट कर दिया है। अब हम इस पौधे को प्लांट करके और अपनी नर्सरी में हम इनको एक तरफ रख देंगे। इसकी जड़ें जो इस पौधे के साथ जो मिट्टी लग के आई थी, जो हमने अभी इस थैली के अंदर जो मिट्टी है वो यूं की यूं निकाल के हमने इसके अंदर रख दी और साइडों में जो मिक्सचर हमने बना रखा था वो मिक्सचर को हमने साइडों में और नीचे अच्छे तरीके से भर दिया है। तो दोस्तों इसका करने का रीज़न ये है कि ये जो जितने भी पौधे आए हुए हैं ये हमारे पास ज़्यादा छोटे साइज़ के हैं और ये ज़्यादा छोटे होने के कारण हमारे यहाँ से बेचने में दिक्कत आती है। तो अब हम इनको यहाँ पे बना के इनको यहाँ पे रख देंगे। और इनके अंदर ख़ास बात दोस्तों, आपको इस बात का ध्यान देना है कि आप जो भी इसके अंदर पानी डालेंगे तो पानी डालने के लिए आप पाइप के प्रेशर का यूज़ ना करें। आप कभी भी इस तरह से कोई भी गमले के अंदर आप पौधा रिपोर्टिंग करते हैं तो आप उसको जो अपना पानी का जो झारा होता है, पाँच लीटर, दस लीटर, उस झारे की मदद से ही पानी दें या फिर आप डायरेक्ट डिब्बे के साथ थोड़ा थोड़ा पानी आप डाल सकते हैं। अगर आप पाइप के साथ अगर आप पानी देते हैं तो पाइप के साथ पानी देने में क्या होता है कि इसकी जो मिट्टी है और जो पत्तियाँ हैं उसके ऊपर प्रेशर से पानी जाता है तो वो थोड़ा थोड़ा जड़ों को हिला देता है या फिर पानी ज़्यादा गिर जाता है तो उसकी वजह से ये मर जाते हैं धीरे धीरे गलाई पकड़ जाते हैं। तो दोस्तों, ये जो आज मैं आपको बता रहा हूँ, ये एक किस्म से नर्सरी सीक्रेट है और इस तरह की बातें आपको नहीं बताई जाती। बस आपको ये बताया जाता है कि आप खाद मिलाएँ मिट्टी में और आप उसको अपने पौधे को लगा लीजिए। तो ये जो मैंने आपको तरीका बताया है, अब इस मिक्सचर को डालने के बाद हमारा यह पौधा दो से तीन महीने में बहुत अच्छी ग्रोथ कर जाएगा और ये अच्छे तरीके से फिर हमें बेचने में आसानी होगी। तो दोस्तों अगर आपको हमारी दी हुई जानकारी अच्छी लग रही है तो हमारे चैनल gardening एंड ayurveda को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो अभी मैं आपको बताता हूँ, ये देखिए हमारे पास ये जितने कुछ पौधे आए हुए हैं, ये सारे के सारे पौधे इसके अंदर नींबू और किन्नू दो वैरायटियाँ हमारे पास यहाँ पे रखी हैं। और ये देखिए हमारे पास ये माल कैसे आया हुआ है, ये ऐसे पराली की जो जुट्टी बनती है उसके अंदर ये आया हुआ है। इसको भी हम जो थैली होती हैं, ये जो ब्लैक कलर की जो थैलियाँ होती हैं, इसके अंदर अब हम इन सबको डाल के, इसी मिक्सचर के साथ डाल के अब हम इनको रिपोर्टिंग कर देंगे। तो दोस्तों, अगर आपको किसी भी पौधे के अंदर किसी भी प्रकार की शिकायत लगती है तो आप हमारे चैनल पे कमेंट कर सकते हैं, हमें मेल भी कर सकते हैं। मेल मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत लगती है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये सभी के सभी पौधे अभी बाहर से आए हैं और इनको हम अब रिपोर्टिंग कर देंगे। तो जैसे अभी हमने दिखाया था, कुछ मिट्टी के गमले में हमने लगाए हैं और अभी हम इनको प्लास्टिक के गमले में भी लगा सकते हैं। दोस्तों, प्लास्टिक के गमले की खास बात है कि आप ध्यान दें कि प्लास्टिक के गमले के अंदर नीचे सुराख होने चाहिए, एक या दो सुराख ना हो, जितने ज़्यादा सुराख होंगे उतना ज़्यादा पौधा आपका चलेगा। तो इसके अंदर डायरेक्ट आप मिट्टी भर सकते हैं या फिर नीचे कुछ बजरी या फिर ठेकरी लगा के आप इन पौधों की रिपोर्टिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी हुई जानकारी अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।